हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे राष्ट्रीय आय एवं योग्यता आधारित छात्रवृत्ति परीक्षा में सामाजिक विषय के एक और प्रैक्टिस सेट के साथ। तो जो चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों को शेयर करें, बेल आइकन को प्रेस करें और हाँ, जिससे हमारी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो इसमें हम सामाजिक विषय के 35 क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे विद एक्सप्लेनेशन। तो कमाल की वीडियो होने वाली है और जो nmms की तैयारी कर रहे हैं ये उनके लिए हेल्पफुल होगी। तो कॉपी और पेन लेकर बैठिए और नोट करते रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं सामाजिक विज्ञान के 35 क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन है हमारा 126, वाराणसी अधोलिखित किस महाजनपद की राजधानी थी? तो वाराणसी जो है वो किस महाजनपद की राजधानी थी? तो वो थी काशी की। तो ऑप्शन वन इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है 127, 127, पल्लिचंदम, पल्लिचदम, चंदम, राइट। तो ये क्या था? तो पल्लिचदम जो था वो था जैन संस्थानों को दान में दी गई भूमि। जैन संस्थान का मतलब कॉलेज मान लो या मान लो, तो उसको दान में दी गई ये कहते हैं, राइट। नोट करते रहिए। और ये जो पेपर आते हैं वो है उस सेट में आते हैं, उसी की हम प्रैक्टिस करेंगे। सिकंदर कहाँ का शासक था? तो जो सिकंदर था वो मथुरा का शासक था। ऑप्शन वन इसका आंसर। अगला क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है, अलाई दरवाजा का निर्माण किसने करवाया? अलाई दरवाजा का जो निर्माण है वो अलाउद्दीन खिलजी ने करवाया। तो ऑप्शन राइट आंसर। अगला क्वेश्चन 130, मोहम्मद बिन तुगलक ने कौन सी नई मुद्रा लाई? मोहम्मद बिन तुगलक को पागल बादशाह की उपाधि दी जाती है, कई उसके कारण थे। तो इसमें मोहम्मद बिन तुगलक ने जो चलाई वो चलाई तांबे की नई मुद्रा, तो ऑप्शन होगा। इलाहाबाद की द्वितीय संधि किसके साथ की गई थी? तो सबसे पहले मैं इलाहाबाद की जो पहली संधि भी बता दूं, दूसरी संधि बता दूं। पहली संधि 12 अगस्त सत्रह सौ पैंसठ में।
मुगल बादशाह शाह आलम द्वितीय के साथ हुई थी, जिसको इसने अंग्रेजों को 26 लाख मुआवजे के रूप में दिए। कि ये जो संधि हुई थी वो बक्सर के युद्ध के बाद हुई थी, क्योंकि बक्सर का युद्ध अलायंस युद्ध था। में शुजाउद्दौला और अवध के नवाब के मुगल बादशाह शाह आलम, ये सब लोग मिलकर मीर कासिम, ये तीनों लोगों ने युद्ध युद्ध किया था। और इलाहाबाद की जो दूसरी संधि हुई थी वो 16 अगस्त सत्रह सौ पैंसठ में हुई। पहली हुई 12 अगस्त सत्रह सौ पैंसठ, दूसरी हुई 16 अगस्त सत्रह सौ पैंसठ। ठीक है, नोट करते जा रहे हैं, मैं बोल रहा हूँ लिख नहीं रहा हूँ। तो इसमें क्या हुआ, इलाहाबाद की दूसरी संधि में अंग्रेजों को अवध के जो नवाब थे शुजाउद्दौला, इन्होंने क्षतिपूर्ति के लिए नुकसान हुआ अंग्रेजों को रुपए दिए पचास लाख। ये तो यहाँ पर इलाहाबाद की द्वितीय संधि में अवध के नवाब ने दिए ना शुजाउद्दौला, तो इसमें जो ऑप्शन का राइट आंसर होगा ये है अवध के नवाब, जिन्होंने इलाहाबाद की जो दूसरी संधि हुई थी 16 अगस्त सत्रह सौ पैंसठ में, उसमें इन्होंने अंग्रेजों को 50 लाख रुपए दिए और अंग्रेजों ने इनको ये जो इनके जो एरिया थे उनको भी आपस में एक दूसरे को दिया। आगे देखते हैं हुमायूं नामा की रचना किसने की, तो हुमायूं नामा की जो रचना है वो की गुलबदन बेगम ने, तो ऑप्शन फोर इसका राइट आंसर होगा। किसने स्वतंत्रता का वृक्ष लगाया? जैकोबियन एक क्लब बनाया था, बड़ा मशहूर क्लब था। किसने स्वतंत्रता का वृक्ष लगाया और जैकोबियन क्लब बनाया, क्लब का सदस्य बना, तो वो था टीपू सुल्तान। तो ऑप्शन वन इसका राइट आंसर होगा, टीपू सुल्तान इसका ऑप्शन है, मतलब सही उत्तर होगा। श्रीरंगपट्टम में सत्रह सौ चौरानवे में फ्रांसीसी रिपब्लिकन अधिकारियों द्वारा इस जैकोबियन क्लब की स्थापना की गई थी सत्रह सौ चौरानवे में श्रीरंगपट्टम में फ्रांसीसी रिपब्लिकन अधिकारियों द्वारा। अगला क्वेश्चन है एक सौ चौंतीस, विश्व भारती जो संस्था है, शिक्षा संस्था, वो किससे संबंधित है? ये रविन्द्रनाथ टैगोर से है, तो ऑप्शन वन इसका राइट आंसर होगा रविन्द्रनाथ टैगोर। सहायक संधि जो वेलेजली की थी, ये पॉलिसी थी सहायक संधि, इसको स्वीकार करने वाला प्रथम राज्य कौन था? सब्सिडारी अलायंस कहते हैं, सब्सिडरी अलायंस। लॉर्ड वेलेजली ने इसको स्थापित मतलब शुरू की थी। तो पहला राज्य कौन सा था? तो पहला राज्य था हैदराबाद। तो ऑप्शन थ्री इसका राइट आंसर होगा।
अगला, भारत में जो पहली रेल है वो कब चली? तो भारत में जो पहली रेल है वो सोलह अप्रैल अठारह सौ तिरपन, यानी ऑप्शन वन इसका राइट आंसर होगा। ये लॉर्ड डलहौजी के टाइम में चली, चलाई, चली गई थी, चली थी। भारत का अंतिम ब्रिटिश गवर्नर जनरल कौन था? भारत का लास्ट ब्रिटिश गवर्नर जनरल कौन था? वो था लॉर्ड माउंटबेटन। ऑप्शन फोर राइट आंसर होगा। भारत के सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की कुल संख्या कितनी है? तो वर्तमान में जो संख्या है वो थर्टी थ्री है इस समय, तो यही इसका सही आंसर है। और अभी से पहले जो है थर्टी वन थी, तो ऑप्शन वन इसका राइट आंसर होगा। अगला देखते हैं 139, निम्न में से किस पद की व्यवस्था संविधान में नहीं है? तो वो कौन-कौन से पद हैं में की व्यवस्था संविधान में नहीं है? तो वो जो है वो है मुख्य चुनाव आयुक्त, उप प्रधानमंत्री या गृह मंत्री। तो ऑप्शन, ऑप्शन फोर राज्यसभा का उपसभापति, ऑप्शन टू इसका राइट आंसर है उप प्रधानमंत्री की व्यवस्था संविधान में नहीं है। 140 क्वेश्चन देखते हैं, मूल सम, मूल भारतीय संविधान में नहीं था। तो मूल भारतीय संविधान में जो है मूल कर्तव्य नहीं था। ऑप्शन थ्री इसका राइट आंसर होगा। अगला है 143, भारतीय संविधान को कुल कितने भागों में बांटा गया है? तो भारतीय संविधान को 22 भागों में बांटा गया है, तो ऑप्शन थ्री इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि संविधान सभा ने राष्ट्रगान को कब स्वीकार किया था? संविधान सभा ने 24 जनवरी 1950, 24 जनवरी 1950 को राष्ट्रगान को स्वीकार किया गया था। ठीक, 24 जनवरी 1950। अगला है विधि के शासन का क्या अर्थ है? विधि के जो शासन है वो कानून के सामने सभी नागरिकों को समान समझना है, ये है विधि के शासन का अर्थ। ऑप्शन टू इसका राइट आंसर होगा, बाकी का विधि के शासन का अर्थ नहीं है। अगला क्वेश्चन है 144, राज्य सरकार का संवैधानिक प्रमुख होता है। तो राज्य सरकार का संवैधानिक प्रमुख होता है वो राज्यपाल होता है, तो इसका राइट आंसर होगा। निम्नलिखित में से किस शब्द से लोकतंत्र व्युत्पन्न है? तो लोकतंत्र जो है किससे व्युत्पन्न है? तो डोमोस और क्रेटोस, डोमोस और क्रेटोस से व्युत्पन्न है, तो ऑप्शन थ्री इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, राज्यसभा में कितने सदस्यों को राष्ट्रपति मनोनीत करते हैं? यानी विभिन्न क्षेत्रों के प्रसिद्ध माने हुए, चाहे वो समाज सेवी हों, चाहे क्रिकेट रिलेटेड हों, चाहे कलाकार हों, चित्रकार हों, इस तरह के जो अपने फील्ड में महारत हासिल किए हुए मशहूर सदस्यों को राष्ट्रपति करता है, तो वो होते हैं, वो हैं बारह। ऑप्शन फोर इसका राइट आंसर होगा। अशोक जो चक्र है तिरंगे में ट्राई कलर में, वो किस रंग का है? आपने देखा होगा उस पीलियाँ। तो जो हमारा जो अशोक चक्र है तिरंगे में, वो किस रंग का होता है? वो होता है नीला। ऑप्शन थ्री इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है 148, विश्व में मानव अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? विश्व में मानव अधिकार ह्यूमन राइट डे किस दिवस दिन मनाया जाता है? तो वो है 10 दिसंबर। ऑप्शन थ्री इसका राइट आंसर होगा। भूकंप की जो तीव्रता है वो किसके, किससे मापते हैं, कौन सा पैमाना है? तो वो है रिएक्टर पैमाना। तो ऑप्शन टू इसका राइट आंसर होगा, रिएक्टर स्केल। संसार का सबसे बड़ा डेल्टा कौन सा है? तो संसार का जो सबसे बड़ा जो डेल्टा है वो गंगा और ब्रह्मपुत्र का है। तो ऑप्शन वन इसका राइट आंसर होगा। एक सौ इक्यावन क्वेश्चन देखते हैं कि भारत की थल सीमा की लंबाई कितनी है? तो भारत की लंबाई है वो पंद्रह हजार दो सौ है, तो होगा। भारत में मानव निर्मित सबसे बड़ी झील कौन सी है? तो भारत में मानव निर्मित सबसे बड़ी झील है वो गोविंद सागर है, तो ऑप्शन राइट आंसर होगा। द्रवित का मतलब है पिघला हुआ मैग्मा से बने शैल होते हैं, तो द्रवित मैग्मा से जो बने हुए शैल होते हैं वो आग्नेय शैल होते हैं, राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखते हैं एक सौ चौवन, छत्रक शैल, छत्रक शैल पाई जाती है, छत्रक शैल पाई जाती है तो कहाँ पाई जाती है? रेगिस्तान में। तो ऑप्शन वन इसका राइट आंसर होगा, रेगिस्तान में पाई जाती है। कैटरीना क्या है? तो कैटरीना जो है एक चक्रवात है, तो ऑप्शन थ्री इसका राइट आंसर होगा। ऑप्शन अगला क्वेश्चन है 150, जवाहर जो सुरंग है वो कहाँ स्थित है? तो जवाहर सुरंग जो है जम्मू कश्मीर में स्थित है, तो ऑप्शन फोर इसका राइट आंसर होगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 157, श्वेत क्रांति संबंधित है। श्वेत क्रांति जो है दूध से संबंधित है, तो ऑप्शन फोर इसका राइट आंसर होगा। दूध की पैदावार बढ़ाने के लिए शुरू की गई है ये आ, ये आपकी श्वेत क्रांति। लीप वर्ष में कितने दिन होते हैं? तो वैसे होते हैं तीन सौ पैंसठ दिन। जब लीप ईयर्स होती है यानी फरवरी उनतीस की होती है तो इस साल जोड़ देते हैं तो तीन सौ छियासठ होते। तो ऑप्शन टू इसका राइट आंसर है तीन सौ छियासठ दिन। फलों की डलिया, फूलों की, फलों की टोकरी डलिया, इसको किसे कहते हैं? तो फलों की जो डलिया है, ये उपनाम है वो हिमाचल प्रदेश को कहते हैं, क्योंकि वहाँ पर जो है सेब सेब जो है वो बहुतायत होता है, इसलिए को कहा गया है फलों की डलिया। अगला क्वेश्चन क्या है? तो साठ, सॉरी, अगला एक सौ क्वेश्चन है तो साठ कि नंगा, खासी और गारो की पहाड़ियाँ स्थित हैं। नंगा, खासी और गारो की जो पहाड़ियाँ हैं वो पूर्वांचल पर्वतमाला में है। ऑप्शन वन इसका राइट आंसर होगा। तो स्टूडेंट्स ये थे पैंतीस क्वेश्चन सामाजिक विषय के। आई होप जब आपने ये वीडियो समाप्त कर लिया, आपने नोट कर लिया है, तो आशा है कि आपने क्वेश्चन को नोट कर लिया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट प्रैक्टिस के साथ अगले क्वेश्चन में। Thank you very much.